लेकिन आपके मुखार बिंद से ऐसे शब्दों का प्रयोग करना उचित नहीं है। आगे से प्लीज मत करिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है।
यह स्टेज शो आप लोगों ने भी देखा होगा, लेकिन आपके ही माइंड में ये चल रहा होगा कि भाई आखिर ऐसा कौन सा बात हुआ जिससे प्रियांशु सिंह गुंजन सिंह को भरे स्टेज शो के दौरान इतना बेइज्जती भरे शब्द कह दिया। अरे बेइज्जती है ना भाई, कहाँ 20-22 साल का लौंडा और कहाँ 30 बरस का एक भोजपुरी का बेहतरीन कलाकार, मगही कलाकार, जो प्रियांशु सिंह कह रहा है गुंजन सिंह को कि आपके मुख से ये शब्द अच्छा नहीं लगता है। भाई आखिर ये कौन सा शब्द था, सब जानना चाहते हैं। मतलब यार बताइए कि एक छोटा सा लड़का एक बड़े से सिंगर को ऐसा बोल देता है एक शब्द के कारण। वो शब्द मेरे को जहां तक लग रहा है, वो शब्द शायद हो सकता है कि पवन सिंह के साथ रहते रहते गुंजन सिंह ने भी, जैसे पवन सिंह प्रियांशु को बेटा भी कह देते हैं, भाई भी कह देते हैं, वैसे ही शायद गुंजन सिंह ने प्रियांशु सिंह को बेटा शब्द से नवाज दिया भरे स्टेज शो के दौरान। और यही चीज प्रियांशु को खराब लग गया और बस प्रियांशु ने कह दिया कि आपके मुख से ये शब्द अच्छा नहीं लगता है, बहुत इज्जत करते हैं हम आपका और हम आपके भाई हैं। और उसके बाद गुंजन सिंह भी कहते हैं कि हाँ हाँ आप हमारे भाई ही हैं। मतलब बताइए कि एक शब्द जो पता ही नहीं चल रहा है, यूट्यूब के या फेसबुक के हर एक जगह पे ढूंढ लिए लेकिन वो शब्द नहीं मिला। हो सकता है कि इसको कट करके हटा दिया गया हो, तभी तो बस इतना ही मिल रहा है सुनने को। लेकिन आप क्या सोचते हैं कि प्रियांशु सिंह में क्या सही में इतना घमंड भर गया है? क्योंकि अगर इस वीडियो के कमेंट में देखिएगा तो सिर्फ और सिर्फ एक ही कमेंट आपको देखने को मिलेगा, बस कि प्रियांशु सिंह बहुत घमंडी हो गया है। हो सकता है कि नया नया गाड़ी या हो सकता है कि ढेर पैसा का कमाई लोगों को, बहुत लोगों को हजम नहीं होता है। शायद वही कुछ हुआ हो कि इनको भी हजम नहीं आ रहा हो कि हमारे पास इतना पैसा हो गया, हम इतना बड़ा गाड़ी पे चढ़ रहे हैं और इतने बड़े पावर स्टार पवन सिंह के साथ दिने राते घूम रहे हैं, जो पवन सिंह हमको बेटा और भतीजा और भाई कहते रहते हैं। और ये चीज प्रियांशु सिंह से बर्दाश्त नहीं हुआ कि कोई उनको स्टेज पे बेटा शब्द से नवाज दे। खैर क्या है वीडियो का सच्चाई, मैंने बस शायद में ही बताया है कि हो सकता है कि प्रियांशु सिंह को बेटा कह दिए हो गुंजन सिंह।
देखो बाबू, हम किसी को नहीं बोलते, तुम मेरा छोटा भाई हो, ठीक ना?
आप भी बड़े भैया हैं मेरे,
इसलिए तुमको बोलते हैं,
इसलिए मैं भी हक से बोला कि आपको शोभा नहीं देता है।
पगले चुप रहो।
लेकिन इस वीडियो पे आप क्या सोचते हैं कि आखिर वो क्या शब्द था जिससे गुंजन सिंह को प्रियांशु सिंह ने सुना दिया भरे स्टेज शो पे? अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, क्योंकि दर्शक ये जानना चाहते हैं, गुंजन सिंह के फैन भी ये जानना चाहते हैं कि भाई आखिर क्या शब्द था जिसके लिए स्टेज पे इतना बड़ा बवाल हो गया। बाकी वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और अपना कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बाकी नमस्कार, प्रणाम, जय मगध, जय बिहार।